News18 India.
दिल्ली में झारखंड के मुख्यमंत्री hemant soren के आवास पर एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट की टीम कल दिन भर चक्कर लगाती रही, लेकिन hemant soren ed की टीम से नहीं मिले। आखिरकार रात 8 बजे जब ईडी की टीम hemant soren के आवास पहुंची तब भी hemant soren अपने आवास पर नहीं मिले, जिसके बाद ईडी ने बड़ी कार्रवाई करते हुए रात 11 बजे hemant soren के आवास पर मौजूद उनकी BMW car को जब्त कर लिया। साथ ही साथ उसे ईडी के हेडक्वार्टर ले गए। इस कार की तलाश ईडी कर रही थी क्योंकि सूत्रों के मुताबिक hemant soren की यह कार बेनामी संपत्ति से खरीदी गई है। तो hemant soren तो नहीं मिले, लेकिन फिर रात को ईडी की टीम पहुंची उनके आवास पर दिल्ली में और उस कार को अपने कब्जे में ले लिया और उस BMW car को अपने कब्जे में ले लिया, जिसको उनको लगता है कि इस पूरे घोटाले में इस कार का भी शामिल होने की बात है। खरीदी गई थी ये कार BMW।
ED मुख्यालय पर एक गाड़ी लाई गई है HR 26 EM। अगर इस गाड़ी की अगर बात करें तो ये गाड़ी के बारे में ऐसा बताया जा रहा है कि ये मुख्यमंत्री hemant soren की गाड़ी है और hemant soren की गाड़ी को जांच एजेंसी के द्वारा अभी फिलहाल ईडी मुख्यालय पर लाया गया है। ये देखा जा सकता है ये BMW car का नंबर HR 26 EM 2836। ये कार जिस कार से मुख्यमंत्री hemant soren पिछले 2 दिन से राजधानी दिल्ली में थे, उस कार को फिलहाल जांच एजेंसी के द्वारा लाया गया है। हालांकि जिस तरह से बाकायदा जांच एजेंसी की अगर बात करें, जिस तरह से जांच एजेंसी के द्वारा इस मामले की तफ्तीश की जा रही है और hemant soren को उसको खंगाला जा रहा है कि आखिर hemant soren कहाँ हैं, लेकिन इस वक्त में तकरीबन 11 बजे जांच एजेंसी ईडी के मुख्यालय पर यहाँ पे देखा जा सकता है कि hemant soren की जो गाड़ी है उसे जांच एजेंसी के द्वारा इस वक्त में ईडी मुख्यालय पर लाया गया है। ठीक अभी 11 बजे का वक्त हुआ है और 11 बजे के लगभग में उस गाड़ी को यहाँ पर लाया गया। तो हो सकता है इस गाड़ी को फिलहाल अटैच किया गया हो, लेकिन अटैचमेंट की जो प्रक्रिया है वो काफ़ी लंबी प्रक्रिया होती है। और जिस तरह से मुख्यमंत्री hemant soren की अगर बात करें तो अभी तक hemant soren के बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं मिल पाई है, लेकिन जिस तरह से उनके शांति निकेतन स्थित जो आवास है उस आवास पर वहाँ पर काफ़ी तफ्तीश की जा रही थी और तफ्तीश के दौरान में कई महत्वपूर्ण दस्तावेजों को वहाँ पर खंगाला गया है। और जिस तरह से hemant soren के बारे में जो उसके से जुड़े हुए तमाम जो लोकेशन है उस लोकेशन पर अभी भी जाँच पड़ताल की जा रही है।
और हमारे दो दो सहयोगी इस वक्त हमारे साथ इस खबर पर जुड़ रहे हैं। दीपक बिष्ट जो हैं वो दिल्ली में मौजूद है, उसके अलावा रांची में दिवाकर हमारे साथ है। दीपक, पहले आपके पास आना चाहूंगा। कल दिन भर ईडी की टीम जो है वो तलाश में रही hemant soren की, वो तो नहीं मिले, लेकिन 11 बजे रात को कार जब्त की गई है जो बेनामी संपत्ति से खरीदी गई है, इस तरह का आरोप है। क्या जानकारी, कहां है hemant soren, उनके बारे में अभी तक कोई क्लू नहीं मिल पाया, जानकारी नहीं मिल पाई?
बिल्कुल पंकज, देखिए कल सुबह 7 बजे से लेकर रात को 11 बजे तक ईडी की कार्रवाई चलती रही। उनके जो आवास है, जिस जगह पर हम खड़े हैं 5/1 शांति निकेतन, यहाँ पर ईडी की टीमें मौजूद थी। और ईडी की टीमें जब यहाँ पर मौजूद थी उस दौरान उनका ड्राइवर यहाँ पर मौजूद था। उसके अलावा जो कर्मचारी स्टाफ जो था इस पूरे आवास के अंदर जो रहते हैं, क्योंकि सरकारी आवास और यहाँ पर hemant soren यहाँ पर आएंगे ये कहा जा रहा था, लेकिन hemant soren दिन भर यहाँ नहीं थे, तो कहाँ थे इसके बारे में कयास लग रहा था। हालांकि ईडी अधिकारियों ने कहा था कि उनकी जो उनकी मौजूदगी है वो उनके सामने ही रहेगी और वो पूछताछ किसी भी वक्त कर सकते हैं। लेकिन शाम तक अचानक नाटकी मोड़ आया। उनकी तरफ से, सीएम आवास की तरफ से एक लेटर जारी किया गया ईडी को कि वो 31 जनवरी को दोपहर को 1 बजे अपनी मौजूदगी दर्ज कराएंगे और वो रांची में पूछताछ के लिए तैयार हैं ईडी के सामने। लेकिन इतने लंबे समय तक वो अब तक क्यों नहीं आए, क्योंकि 10वां समन मिलने के बाद भी वो उनके सामने पेश नहीं हुए थे। तो कुल मिलाकर ये कहना होगा कि hemant soren कहीं ना कहीं ईडी से बचते हुए नजर आए थे। और जो देर रात को उनकी पास से, उनके आवास से BMW गाड़ी जो जब्त की गई है वो इसलिए जब्त की गई क्योंकि सुबह से कई गाड़ियां, क्योंकि हम इस आवास में देख रहे थे कि कोई गाड़ी यहां पर नहीं थी, लेकिन अचानक ये गाड़ी सामने आई BMW गाड़ी, तो इसका मतलब साफ है कि कुछ ना कुछ जो दस्तावेज भी थे वो गाड़ी के दस्तावेज भी वहां पर थे और इसी वजह से उस गाड़ी को भी रखा गया था और इसलिए ईडी ने उसको अटैच किया अपने पास और ईडी लेकर चली गई थी।
जी जी
अब यहाँ पर कोई नहीं है फिलहाल। घर के अंदर की जो लाइटें हैं वो जली हुई हैं पंकज, लेकिन अंदर कोई हलचल नहीं है। लेकिन ईडी की मौजूदगी भी यहाँ पर अभी तक नहीं दिखाई दी है।
बिल्कुल। दिवाकर, जरा आप बताइए क्या जानकारी मिल पा रही है hemant soren के बारे में, वहां किस तरह का एक्शन ले रही है ईडी, क्या अपडेट, क्या जानकारी?
देखिए, रांची में जो रांची स्थित सीएम का आवास है वहां विधायकों की बैठक होती रही और आज भी एक दोपहर 2 बजे एक महत्वपूर्ण बैठक बुलाई गई है। सभी विधायकों को रांची में ही रहने का निर्देश दिया गया है और आज सर्किट हाउस में सभी विधायकों के ठहरने का प्रबंध भी किया गया है। तो अब यहाँ सीएम का इंतजार है और कुछ विधायकों ने ये भी कहा कि 2 बजे की जो बैठक होनी है सत्ता पक्ष के विधायकों की, कांग्रेस, jmm, माले और आरजेडी की, हो सकता है कि उस बैठक में मुख्यमंत्री शामिल हो सकते हैं, लेकिन अभी तक मुख्यमंत्री के रांची में होने की कोई पुख्ता जानकारी नहीं मिल पाई है। अभी हम सीएम के आवास पर मौजूद हैं और आपको हम दिखा सकते हैं कि किस तरीके से सुरक्षा के चाक चौबंद हैं। यहाँ सुरक्षा को लेकर जवान जो है मुस्तैदी से खड़े हैं और यहाँ जांच की जा रही है। यहाँ आप देख सकते हैं कि सीएम आवास के बाहर गाड़ियों का जो आवाजाही है बिल्कुल कम है, न के बराबर है, क्योंकि बैरिकेडिंग की गई है दोनों तरफ से और इंतजार है यहाँ कि मुख्यमंत्री यहाँ आ सकते हैं, लेकिन अभी तक कोई जानकारी नहीं मिली है मुख्यमंत्री के यहाँ होने की। हाँ, विधायकों को बुला लिया गया था और देर रात 11 बजे तक विधायकों की बैठक होती रही। धीरे धीरे विधायक निकलते रहे, लेकिन विधायकों को कहा गया है कि आप रांची छोड़कर नहीं जाएंगे। रांची के सर्किट हाउस में उनके ठहरने का प्रबंध किया गया है, उनको ये भी निर्देश दिया।
बिल्कुल दिवाकर, अगर हम कल की बात करें तो प्रशासन जो है पूरी तरह से मुस्तैद था, चप्पे चप्पे पर सुरक्षा जो है वो तैनात कर दी गई थी, उसको किस तरह से ले?
देखिए, किसी भी तरीके की आपात स्थिति से निपटने के लिए डीजीपी ने निर्देश दिए थे कि अगर कोई ऐसी आपात स्थिति पैदा होती है तो आप यहाँ मुस्तैद रहें। 14 डीएसपी को सुरक्षा व्यवस्था के लिए मुस्तैद किया गया है और सभी विधायकों को भी निर्देश दिए गए थे कि आप रांची छोड़कर नहीं जाएंगे। तो इस स्थिति में ये माना जा सकता है कि ये विधायक यहीं रहेंगे और विधायकों का कहना है कि वो यहाँ सीएम का इंतजार कर रहे हैं और आज की जो 2 बजे की बैठक है शायद सीएम उसमें शामिल हो सकते हैं।
बिल्कुल, और दिवाकर, कल जिस तरह से दिल्ली में उनके आवास पर लगातार उनकी तलाश होती रही, वो तो नहीं मिले, लेकिन उनकी कार जब्त कर ली गई। यहां अगर हम रांची की बात करें तो किस तरह का एक्शन लिया जा रहा है इधर?
देखिए, जब jmm के नेताओं और विधायकों से बात की गई कि सीएम तो नहीं मिले लेकिन उनकी BMW car ED जब्त कर ले गई है, तो उन्होंने सीधे तौर पर यही कहा कि मीडिया ट्रायल किया जा रहा है, सीएम के निजी ज़िंदगी में दखल दी जा रही है, सीएम मौजूद हैं और सीएम कभी भी हमारे सामने उपस्थित होंगे। उन्होंने पहले ही ईमेल के जरिए ये जानकारी दी है कि ईडी को वो कोऑपरेट करने के लिए तैयार है।
जी
31 जनवरी की दोपहर 1 बजे वो ईडी से पूछताछ के लिए रांची के जो ईडी स्थित दफ्तर है।
ठीक है दिवाकर, बहुत बहुत शुक्रिया इस अपडेट और इस जानकारी के लिए। दीपक बिष्ट, आपका भी दिल्ली से जुड़ने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। तो ईडी की टीम कल सुबह 7 बजे दिल्ली में हेमंत सोरेन के आवास पर पहुंच गई थी, लेकिन हेमंत सोरेन ने ईडी की टीम से मुलाकात नहीं की। इसके बाद दिन में कई बार एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट की टीम हेमंत सोरेन के दिल्ली स्थित आवास पहुंची, लेकिन वो अपने आवास पर नहीं मिले। आखिरी बार कल रात 8 बजे ईडी की टीम उनके दिल्ली आवास पर पहुंची। इस बार भी हेमंत सोरेन ईडी की टीम से नहीं मिले। इसके बाद करीब रात 11 बजे ईडी के अधिकारियों ने उनके आवास पर मौजूद एक BMW car, जिसका हम लगातार जिक्र कर रहे हैं, उसको जब्त किया। ईडी को ऐसा शक था कि वो दिल्ली एयरपोर्ट पर खड़े अपने चार्टर्ड प्लेन से वापस रांची जा सकते हैं, इसलिए ईडी की एक टीम एयरपोर्ट पर भी उनका इंतजार करती नजर आई, लेकिन वो एयरपोर्ट पर भी नजर नहीं आए। तो सवाल ऐसा बन रहा है, सामने आ रहा है कि आखिर वो गए तो गए कहां। कल पूरे दिन भर ईडी की टीम वहां रही, लेकिन हेमंत सोरेन का कोई क्लू नहीं मिला, यानी हेमंत सोरेन ईडी की टीम को नहीं मिले, इसलिए आखिरकार उनकी कार को जब्त किया, BMW car को, जो कि कहा जा रहा है कि बेनामी संपत्ति से ही खरीदी गई है। तो उधर झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन 31 जनवरी को ईडी के सामने पेश होंगे। मुख्यमंत्री आवास की ओर से एक ईमेल ईडी दफ्तर को भेजा गया, जिसमें कहा गया है कि cm hemant soren 31 जनवरी को ईडी के सामने पेश होंगे। हेमंत सोरेन से ईडी जमीन घोटाले के मामले में पूछताछ करने वाली है, लेकिन अभी तक उनका कोई पता नहीं चल पाया कि आखिरकार वो कहां हैं, दिल्ली में हैं या फिर झारखंड में हैं। तो ईडी की टीम कल दिन भर उनकी तलाश में रही, लेकिन उनका कोई क्लू नहीं मिला, हेमंत सोरेन की कोई इंफॉर्मेशन, कोई जानकारी नहीं मिली। तो इधर रांची की अगर हम बात करें तो सीएम आवास पर सत्ताधारी दल के विधायकों की एक बैठक हुई, जिसमें jmm, congress और माले के विधायक एमएलए मौजूद थे। इस बैठक में सत्ताधारी दल के सभी विधायकों को रांची में रहने की डायरेक्शंस मिली। आज दोपहर 2 बजे सीएम आवास पर फिर से ये सभी विधायक, ये सभी एमएलए इकट्ठा होने वाले हैं, जिसमें कल हेमंत सोरेन की ईडी के सामने पेशी पर स्ट्रैटेजी, रणनीति बनाएगी। तो तमाम ये जो सहयोगी दल हैं, jmm के अलावा वो सब जुटने वाले हैं तमाम विधायक, और चूंकि पेशी होनी है hemant soren की तो उस पर स्ट्रेटेजी बनाई जाएगी। तो ईडी दफ्तर को भेजे अपने ईमेल में cm hemant soren ने क्या लिखा है, जरा आइए अब आपको वो भी बता देते हैं। पीटीआई के सूत्रों के मुताबिक hemant soren ने अपने मेल में लिखा है कि 20 जनवरी को मुझसे 7 घंटे की पूछताछ की गई, वीडियो रिकॉर्डिंग सुरक्षित रखें जिसे अदालत को उपलब्ध कराया जा सके। यह कहा है ईडी दफ्तर को cm hemant soren का ईमेल है। 31 जनवरी 2024 को या उससे पहले मेरा बयान फिर से दर्ज करने का ईडी का आग्रह दुर्भावनापूर्ण है। ईडी का कृत्य राज्य सरकार के कामकाज को बाधित करने के राजनीतिक एजेंडे से प्रेरित है। तो यह ईमेल किया गया है hemant soren की तरफ से। मुझे समन जारी करना पूरी तरह से परेशान करने वाला है और सत्ता का दिखावटी प्रयोग है, ये कह रहे हैं hemant soren. जो ईमेल उन्होंने किया है उसमें ये तमाम बातें जो हैं उन्होंने कही हैं, hemant soren ने कही हैं। तो cm hemant soren से ईडी की पूछताछ से jmm यानी झारखंड मुक्ति मोर्चा तिलमिला उठा है। jmm की ओर से एक ट्वीट किया गया है। इस ट्वीट में लिखा गया है कि जब से झारखंड में आदिवासी युवा hemant soren के कुशल नेतृत्व में गठबंधन सरकार बनी है, तब से केंद्र सरकार और भाजपा सरकार इसे गिराने की साजिश रच रही है। तमाम राजनीतिक कोशिशों के बाद अब केंद्र और भाजपा संवैधानिक संस्थाओं का दुरुपयोग कर रहे हैं। न सिर्फ ये jmm कह रही है, बल्कि तमाम जहां जहां भी ईडी की रेड हो रही है उसको लेकर केंद्र सरकार को निशाने पर लिया जा रहा है। अपने दिल्ली आवास पर ईडी से न मिलने पर bjp ने hemant soren पर करारा हमला बोला है। ट्वीट किया गया है, मुख्यमंत्री hemant soren जी के इशारों पर गलत काम करने वालों को एक बड़ी नसीहत, जो मुख्यमंत्री खुद को भगौड़ा साबित कर रहा है, जांच एजेंसी का सामना करने से भाग रहा है, दिन भर देश विदेश में बेइज्जती झेल रहा है, वो आदमी अधिकारियों का या फिर राज्य के लोगों की रक्षा क्या करेगा। तो ये bjp की तरफ से ट्वीट किया गया, निशिकांत दुबे ने यह ट्वीट किया है। और इससे पहले सूत्रों के हवाले से खबर आई कि hemant soren की लोकेशन ईडी की टीम को मिल गई है और ईडी किसी भी वक्त hemant soren तक पहुंच सकती है। बताया जा रहा है कि hemant soren को हिरासत में लेकर अब ईडी उनसे पूछताछ कर सकती है, यानी उनका क्लू मिल गया है ईडी के अधिकारियों को और कभी भी उन तक पहुंचेगी ईडी की टीम hemant soren तक और फिर हिरासत में लिया जाएगा मुख्यमंत्री hemant soren को और फिर हिरासत में लेकर ईडी उनसे सवाल जवाब कर सकती है, पूछताछ कर सकती है। यानी पूरी तरह से मुश्किल में फंसते नजर आ रहे हैं hemant soren. इस बीच आपको बता दें, झारखंड के गवर्नर सीपी राधाकृष्णन ने कहा है कि अगर सीएम को आज नहीं तो कल जवाब देना होगा। उन्होंने यह भी कहा कि एक सच्चे नागरिक के रूप में हमें इसका पालन करना चाहिए। राज्यपाल राधाकृष्णन ने कहा कि झारखंड में कानून व्यवस्था की स्थिति बहुत संतोषजनक नहीं है, यह बात कही है गवर्नर ने।
ED got its own duty to perform, and I personally feel party should not involved in this type of actions. Party should not be involved. This is creating unnecessary tension between the two political parties. That is not required. Nobody is above the law.
आपको बता दें कि ED hemant soren को अब तक 10 बार समन भेज चुकी है। 14 अगस्त 2023 को पहली बार समन भेजा गया, लेकिन hemant soren पेश नहीं हुए ईडी के सामने। 24 अगस्त 2023 को hemant soren को दूसरी बार समन भेजा गया, लेकिन hemant soren फिर से पेश नहीं हुए। इसके बाद 9 सितंबर 2023 को तीसरी बार, 23 सितंबर 2023 को चौथी बार, उसके बाद 4 अक्टूबर 2023 को पांचवी बार hemant soren को समन भेजा गया। फिर 12 दिसंबर 2023 को छठी बार hemant soren को समन भेजा गया। 30 दिसंबर 2023 को सातवीं बार, 13 जनवरी 2024 को आठवीं बार समन भेजा गया। इसके बाद 20 जनवरी 2024 को पहली बार hemant soren से पूछताछ हुई। फिर 25 जनवरी 2024 को नौवां समन भेजा गया और 27 जनवरी 2024 को 10वां समन भेजा गया, जिसमें पूछताछ के लिए 29 से 31 जनवरी तक का समय दिया गया था, लेकिन अभी तक hemant soren की कोई जानकारी नहीं मिल पाई है ईडी अधिकारियों।